हेलो गाइस, आप सभी का बाला की रसोई यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेसिपी है मटर मलाई मेथी की सब्जी बनाना। तो आइए स्टार्ट करते हैं मटर मलाई मेथी की सब्जी।
मेथी मटर मेथी मटर और मलाई की सब्ज़ी बनाने के लिए ये हमने मेथी ली है और ये हमने एक गुच्छी मेथी ली थी, इसको साफ करके हमने धो लिया है और अच्छे से बारीक कट कर लिया है। और एक बाउल हमने मटर के फ्रेश दाने लिए हैं, एक छोटी कटोरी हमने मलाई ली है, तीन हमने प्याज लिए हैं, इनको हमने टुकड़ों में कट कर लिया है, दो टमाटर लिए हैं, एक अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च ली हैं, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा चम्मच हमने धनिया पाउडर लिया है और आधा चम्मच हमने नमक लिया है। ये काजू के टुकड़े लिए हैं मैंने, दस बारह टुकड़े हैं काजू के। तो आइए बनाते हैं। ये मैंने कढ़ाई को गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया है। अब मैं कढ़ाई के अंदर ऑयल डालूँगी। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ये जीरा डाल दूँगी। जीरा हमारा चटक चुका है। अब मैं इसमें ये प्याज डालूँगी। प्याज को मैं भूनने दूँगी। जब तक हमारे ये प्याज भूनते हैं तब तक मैं ये अदरक के टुकड़े कर लेती हूँ और ये टमाटर को भी मैं कट कर दूँगी। मैंने दो बड़े साइज़ में टमाटर लिए हैं। जिस प्रकार से हम शाही पनीर का मसाला भूनते हैं, हम उस प्रकार से मसाला तैयार करेंगे। मिर्ची के भी मैंने एक में से तीन टुकड़े कर लिए हैं। प्याज के साथ ही मैं इसमें काजू डाल दूँगी। ये एक मैंने सॉस पैन के अंदर आधा कप पानी लिया है और साथ ही मैं इसमें ये मटर के दाने डाल दूँगी और इसको मैं उबलने के लिए छोड़ दूँगी। इसमें एक चौथाई चम्मच में नमक डालूँगी और आधा चम्मच मैं इसमें चीनी डालूँगी और इसे उबलने तक। इधर हमारे ये प्याज भी भून चुके हैं। अब मैं इसमें टमाटर डाल देती हूँ और साथ ही मैं इसमें ये मसाले ऐड कर दूँगी। एक चम्मच के आसपास मैं इसमें पानी डालूँगी।
और इसे पकने देती हूँ। हमारे मटर उबल चुके हैं, गैस को मैंने बंद कर दिया है और अब मैं मटर के मटर को छान लेती हूँ। हमारा मसाला भी भुनकर तैयार हो चुका है, अच्छे से भुन चुका है। मसाले को मैं एक साइड में रख देती हूँ ठंडा होने। और ये मैंने एक पैन लिया है, पैन के अंदर थोड़ा सा तेल डालूँगी, आधा चम्मच के आसपास। अब मैं ये मेथी को भून लूँगी, जिससे कि इस मेथी का कड़वापन निकल जाएगा। मेथी देखो भून के कितनी सी थोड़ी सी हो चुकी है। मैं इसे अच्छे से भून लूँगी। और ये हमारी मेथी अच्छे से भूनकर तैयार हो चुकी है। गैस को मैं बंद कर देती हूँ और मेथी को एक साइड में रख देती हूँ। और ये हमारा मसाला ठंडा हो चुका है और मसाले को मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। और ये हमारा मसाला ग्राइंड हो चुका है। इसी के अंदर मैं ये मलाई को भी एक बार ग्राइंड कर लूँगी। और ये हमारा मसाला अच्छे से पिसकर तैयार हो चुका है। अब मैं इसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालूँगी। ऑयल के अंदर मैं चौथाई चम्मच हल्दी और चौथाई चम्मच मैं देगी मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। मिक्स कर लूँगी। और अब मैं ये मसाला डाल दूँगी इसमें और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। के अंदर मैं ये थोड़ा सा पानी डालूँगी और अब मैं इसमें ये मटर के दाने और साथ ही मैं इसमें मेथी डाल दूँगी और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मैंने यहाँ फ्रेश मटर और मेथी का इस्तेमाल किया है। आप चाहे इसमें कस्तूरी मेथी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डालूँगी। लगभग मैंने इसमें टोटल एक कप के आसपास पानी डाल दिया है। मैं अब ढक के पाँच से सात मिनट के लिए पकने दूँगी। तो आइए चेक करते हैं। ये हमारी सब्ज़ी ने ऑयल भी छोड़ना शुरू कर दिया है और ये बनकर भी अच्छे से तैयार हो चुकी है। कितनी बढ़िया से पककर तैयार हुई है। और ये हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। अब मैं इसे एक बाउल में सर्व करूँगी। गैस को मैं बंद कर देती हूँ।
कितने अच्छे से हमारी मटर मलाई मेथी की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। ये हमारी मटर मलाई मेथी की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।